राय साब सबसे पहले आपना पूरा परीचर दीजिए और यह बताईए कि आपकी बेटी किसाब की किड्नी जो डैमेज हुई थी क्यों हुई थी कैसे हुई थी पुरी घटना पविश्टार से बताईगे यह मेरा नाम विपिन कुमार राय हुई मैं सोनी राय का पिता जी हूँ यह मेरी बच्ची पुना में एंफेसिस कंपनी में जॉब कर रही थी अक्टूबर के लास्ट में इसे वहां पाउं में स्वेलिंग महसूस हुआ और कमजोडी महसूस हुआ तो वहां एक लोकल कि अपने बहुत उच्च सीमा पर 180 बटा 140 था और उसके बाद उन्होंने कुछ टेस्ट करवाया ब्रड का यह यूरीन का आउस दर्म्यान में वह टेस्ट की रिपोर्ट आने पर उन्हें बहुत रिपोर्ट में हाई इस तर मिला तो उन्होंने वहां के अच्छे होस्पीटल आदी तिबिरला में रेफर किया वहां पर जाके जब उसकी पुरी जाच हुई तो वहां बताया गया कि बच्ची की किड़नी आपकी फेल है इसको पीजी आई चंडीगर या CMC भेलोर या लखनव आप लेते जाईए तो मैं मेरे को वहां से संभव नहीं था पुना से जाना तो मैं अपने होम टाउन पटना में इसको लेके आया और यहां पर नेफरो के डॉक्टर इंदुभूशन शिनहा जिन्हें पदम स्रिय वाड़ में मिल चुका था उनसे जाके मिला उनसे हमारा कुछ परिवालिक समन्द भी था उन्होंने भी पूल समुची इसकी जाच कर यह बताया कि बच्ची को ट्रांस्प्रांट कराना पड़ेगा इसके लिए आप उचित भेलोर में रहेगा आप वहां जाके फिर मैंने भेलोर जाने के लिए वहां के डॉक्टरों से कंसल्ट करके एपॉइंट्मेंट लिया उस वो प्रोगाम को एक महिना के लिए पॉस्पॉंट करना पड़ा उस दर्म्यान में बच्ची की और हलत यहां पर कुछ खराब हुई इससे मुझे रुमेन एमर्जेंसी होस्पिटल में भरती करना पड़ा महंडिक नाइनर के द्वारा इसका डैलिसिस किया गया और हाथ में यह भी फुसला बनाया गया और उन्होंने भी आगे सलाह के लिए सीमसी भैलोर को ही रेफर किया पुना मैंने अपना वहां के डॉक्टरों से जनवरी 2016 का अपॉइंटमेंट मिला मुझे मैं अपने बच्ची को वहां ले गया वहां पर उन्हों के डॉक्टरों ने संपुर्ण जाच की और इस नतीजे पर पहुँचे कि किड्नी है 90 पर्चेंट से एबब फिल कर चुकी है उसका एक ही उपाय है कि आप उसका टास्प्लांट क समुची परिकिरिया को उन्होंने मुझे आउगर्द कराया और उसका एनोसी वगरह लेने बैचिंग के लिए मुझे तीन मेने का समय दिया इस दर्म्यान में आप जो है अपने स्टेट से एनोसी वगरह लेकर मैं पुना पटना जन्वरी 21 को पहुचा और मुझे अपनी ब जानकारी मीकि कि नी के बहुत हिस रोगियों का उन्होंने सफ़ल इलाज किया है मैं उन्होंने मुझे समझा यह कि अग्रेजी में इसका क्याव ट्रांस्ट्रांट ही इसमभव है लेकिन हमारे हों पैथी में कЖ इलाज है मैं आपको स्योर कर रहा हूं बच्ची के बारे में कि मैं इसको ठीक कर पाऊंगा मेरी बच्ची का 28 जनवरी 2016 से ड़क्टर पी के ग्यान जी के हां इलाज चालू हुआ अउस दर्वियान में CMC भेलोर के द्वारा जो रेफर की गई थी कि आपको हपता में तीन डैल कुछ आर्थी कारणों के वज़े से तीन डैलेसिस नहीं लेकर दो डैलेसिस ही ले पार रहा था जो कि नालंदा मेडिकल कॉलेज में वी ब्राउन कंपनी अभिहार सरकार के सहयोग से वो पर डैलेसिस प्रभाइट कराते हैं वहां पर डैलेसिस हपता में दो डैलेसिस जनवरी मई 2016 तक चली उसके बाद पुना टेस्ट करने पर क्रिट नाइन बहुत कम आया तो डाक्टर्स पीके ग्यान जी ने सलाह दिया कि आब आप डैलेसिस बंद कर सकते हैं दवाई से ही बच्ची का ठीक हो रहा है और उजह भी और जाच फर्दर कराई तो उसमें बहुत सुधार हुआ और अभी बच्ची को बहुत सुधार है वो अपने स्वस्ते जिन्दिगी जी रही है मैं डाक्टर साब का बहुत अभारी हूं और लोगों को भी मैं सलाह दूंगा किट्नी समंदित जो भी पेसेंट ह सबसे मिलकर अपनी समस्या का सबधान राप्त कर सकते हैं जी मेरा नाम विपिन कुमार राय मैं सधारन सा बिजनेसमेन हूं कम्प्यूटर आई-टी एवां टेलकॉम सेक्टर से समंदित कार्जी को हम करते हैं और यहां की ट्रास्पोर्ट नगर मौरे भिहर कॉल्णी में मे पिताजी के बनाए हुए मकान में यह सब परिवार रहता हूं ठेंग।